So hey guys, welcome back to my YouTube channel Mr. Dkay. And आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है PEL, जिसे आप piramal enterprises लिमिटेड के नाम से भी जानते हो। आज आप देखोगे स्टॉक के अंदर हमें जो ना ये अप्रोक्सीमेट 42% के आसपास जो है हैवी करेक्शन देखने को मिल रहा है। ऐसा क्यों, आखिर ये क्यों करेक्शन हुआ है, इस वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। क्या हमें इसके अंदर ए, कुछ अच्छी चीज़ें देखने को मिलेगी और क्या जो ना नेगेटिव चीज़ें देखने को मिलेगी। तो यहाँ से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं भाई गिरावट की। गिरावट का सबसे बड़ा रीज़न क्या है? गिरावट नहीं है भाई ये, ये गिरावट आप इसे नहीं कह सकते। आप देखोगे ये जो कंपनियां थी, ये दो कंपनियां मिलकर जो ना इनका मर्ज हुआ था। एक आप देखोगे piramal enterprises और एक आप देखोगे भाई piramal pharma. जी हाँ, ये दो कंपनियां थी, piramal pharma और आप देखोगे piramal enterprises. तो इन दोनों कंपनियों के बीच में पहले मर्जर हुआ था, उसके बाद आप देखोगे आज जो ना इनका demerger हुआ है। जी हाँ, demerger हुआ है, यानी दोनों की दोनों जो कंपनियां हैं, ये तो हो गई वही piramal pharma और यहाँ पर आप देखोगे PEL piramal enterprises. तो यहाँ पर इन दोनों के जो ना demerger हुआ है। ये दोनों कंपनियां आप देखो अलग अलग आज जो ना हो चुकी है। तो आज जो हमें ट्रेडिंग देखने को मिल रही है वो सिर्फ और सिर्फ piramal enterprises की है, और जो piramal pharma है इसकी हमें जो ना अभी तक लिस्टिंग नहीं देखने को मिली है। तो इसकी जो सेपरेटेड लिस्टिंग है वो हमें कब देखने को मिलेगी, आप देखोगे उसकी जो सेपरेटेड लिस्टिंग हमें अक्टूबर दिसंबर के आसपास देखने को मिल सकती है। जी हाँ, 2022 में अक्टूबर दिसंबर के आसपास देखने को मिलेगी। तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगा, आपको मान लीजिए आपने इसको जो ना 29 तारीख से पहले आपने बाई किया है इसको, या फिर आपने कल बाई किया है, ठीक है। तो अगर आपने आज से पहले कभी भी piramal pharma के या piramal enterprises के आपने शेयर परचेज किए हैं तो आपको जो ना ये फ़ायदा उठेगा, आपको ये बेनिफिट होगा कि आपको piramal pharma जब इसकी लिस्टिंग होगी, आप देखोगे लिस्टिंग होगी ना, सेपरेटेड लिस्टिंग होगी, तब आपको एक शेयर के बदले में चार शेयर मिलेंगे। जी हाँ, अगर आपने piramal enterprises के एक शेयर बाय किया है तो आपको piramal pharma का उस समय चार शेयर मिलेगा ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में जो ना वो आप देखोगे क्रेडिट कर दिए जाएंगे। तो इन सबको लेकर आपको परेशान नहीं होना कि स्टॉक के अंदर जो इतना हैवी करेक्शन हुआ है, ठीक है। तो आज जो ना demerger हुआ है, इसी कारण जो ना ये फोर्टी हमें जो ना परसेंट की करेक्शन देखने को मिल रही है। और मेन बात आती है ये, आज आप देखोगे भाई जो ये ट्रेडिंग हो रही है ना, ये सिर्फ और सिर्फ piramal enterprises की है, ठीक है, न कि piramal enterprise. आप देखो भाई piramal enterprises और piramal pharma, इन दोनों को मिलाकर जो ना एक कंपनी बनाई गई थी, ठीक है। जो ट्रेडिंग हमें देखने को मिली थी ना पीछे, तो आप देखोगे भाई, आप कहोगे कि इसकी जो क्लोजिंग थी वो इस रेट पर थी, इस रेट पर थी। आप यहाँ पर देखोगे क्लोजिंग उन्नीस सौ रुपये पर थी और अब कितना है, सिर्फ और सिर्फ एक हज़ार का, फोर्टी परसेंट की गिरावट हो गई ना। तो भाई ये गिरावट नहीं है, आपको इन सबको लेकर परेशान नहीं होना है। आपको जो ना ये जो piramal pharma वाले शेयर है ना, वो आपको अक्टूबर दिसंबर के आसपास जो ना आपके अकाउंट में आते हुए नजर आएंगे। तब तक के लिए अपनी होल्डिंग जो ना आप इसके अंदर बनाए रखिए piramal pharma के अंदर, piramal enterprises के अंदर। जो दोनों कंपनियां अलग-अलग हुई है, इसी कारण जो ना ये 40% की हमें करेक्शन देखने को मिली है। तो इन सबको लेकर आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। तो ये रहा है आज का सारा सारा जो इसका हमें ये गिरावट देखने को मिला है ना, सारा का सारा नतीजा यही है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप जो ना कमेंट में पूछ सकते हो। And thank you for watching the video.